मा तू सबसे प्यारी है मा तू जग में न्यारी है मा तू सबसे प्यारी है मा तू जग में न्यारी है अपने आचल में रखना हमे वर्दानों से भरना माँ तू सब से प्यारी है माँ तू जग में नारी है पिदा पुत्र और पवित्रात्मा के नाम पर आमेन आप सबों को जै येश्यू कल 1 नवंबर ओल सेंस डे है ओल सेंस डे के लिए मैंने कलास तयार किया है उसके अंदर हलोविन के विशे में भी थोड़ा सा बताया लेकिन किसी भाई ने मुझे मेसेज डाल करके कहा ब्रदर ये हलोविन के विशे में एक अलग कलास लीजी और मुझे आज पेपर में भी ये पढ़ने के लिए मिला कहीं बर लाखोन लोग हालोविन मनाने के लिए इकटे हुए थे वहां बागादवडी हुए उसके अंदर सैकडोन लोगों का अम्रित्यू हो चुका है और इस हालोविन जिस प्रगार कलीसिया मना रहा है उसके अनुसार नहीं मैं ये बता करकर दूँगा गतली की कलीसिया जिस प्रगार का हलोविन आज कल मना रहा है इसको मना किया है ये पाप के लिए आज के नव पीडियों को लेकर रहा है सेतानी पूजा में इसको लेकर रहा है ये हलोविन इसका शब्द का अर्थ कल के क्लास में भी मैं बताया आज फुर से बता करकर देऊंगा हमें मालुम हैं कल ओल सेंस डे हैं इस ओल सेंस डे का पूर्व संधिया में ये हलोविन मनाते दे हलोविन का मदलब है हलोविन का शब्द को निकाला है होली इविनिंग से उसी से इसको निकाला है या ओल सेंस डे को कई जगाओं पर ये भी बोलते हैं ओल हालोस डे ओल सेंस डे को ओल हालोस के जितने भी पवित्र लोगे, संद लोगे उनका दिन ये बोलने के लिए तो उस ओल हालोस डे को मनाने के पूर्व संधिया को हमें ये भी मालूम है हमारा लिटरजी के अनुसार कोई भी दिन शुरू होता है पूर्व संधिया से दिन को शुरू होता है विशेशकर जो पूर्वी कलिसिया अगर इतवार को मना रहा है वो सेनिवार शाम छे बजे से उसके लिए वो समय सुरू हुआ उदाहरन के लिए हम लोग क्रिस्मस मनाते हैं 25 डिसंबर क्रिस्मस का दिन है लेकिन हम कब मनाते हैं 24 का रातरी को मनाता है 24 का रात्री को मनाने का कारणी है ये क्योंकि उत्योहार सुरू ओर रहा है उसके पूर्वी संध्या से उसी प्रगार इस्टर को लिजिए इस्टर तो इतवार को आना चाहिए लेकिन हम लोग कब मनाते हैं सेनिवार के रात्री में शेनिवार रातरी में मनाता है और उसी प्रकार पेंड़कोस्ट पेंड़कोस्ट भी पचासव दिन इसके बाइस्टर से पचासव दिन फुरसे पड़ेगा इतवार का दिन लेकिन हम लोग शेनिवार रातरी को मनाते हैं तो ये मुख्यता ये तीन त्योहार को ही हमें मालूम है कि चाहे क्रिस्मस हो या इस्टर हो या पेंडिकोस्ट हो हम लोग पूर्वी संध्या से उसको लेते हैं उसी प्रगार ये All Saints Day साथमी सदी से मना के आ रहा है उसका इदिहास कल के कलास में बताया है तोड़ा सा और बता 609 को 13 में 609 को संदपापा वोनिफस फोर्त ने इस परव मनाना सुरू के कैसे हुआ जैसे अन्य जाधी के एक मंदर जिसको पांतन करते हैं आप यूट्यूबरे में भी इसको देख सकते हैं ये खा जाता है जो ट्राजन हो या हर्दियन हाद्रियन जो एमबर है उनकी द्वारा बिनाया होना चाहिए तब से वो ये अन्य जाधी का एक मंदर था ये सातमी सदी में आकर के वा उस समय का जो एमबर है बाइजन देन उन्होंने संदपापा वोनिफस को ये मंदर जो है हांड़वर किया क्रिस्टियन लोगों के लिए उसको हांड़वर किया तो संदपापा वोनिफस ने उसका जो रिनिवेशन करवाया रिनिवेशन करवा करके संद माता और सभी शहीदों के नाम पर वो एक बसलिक्या उसको बनाया सेन मेरी एंड ओल मार्टियस के नाम से एक बसलिक्या के रूप में उसका डिडिकेशन रिडिकेशन जो हुआ वो तेरह में 609 को था तो सब मरतगों को सब विशेशकर जो शहीदों को वहां पर याद कर रहे हैं इसी वज़े से कहा जाता है तेरह में को इसके बाद जो सेंस डे है जो मनाना सुरू किया था लेकिन बाद में आकर के ये इत सेंचुरी में संद पापा ग्रिगरी तीसरे ने उस दिन को नवंबर फस्ट में बदला है उसका भी कारण है वहां बर संद पीटर के नाम बर एक और रैटरी जो सुरू किया वहां बर अनेकों शहीदों का और जो हमारा प्रेरिदी लोगों का जो रेलिक्स जो अवसेश जो मिला है उसको स्ताबित किया और उनका आदर सम्मान करते विए प्रार्थना किया नवंबर पहली तारिक को ये डेडिकेशन हुआ था उसको याद करते हुए इसका मतलब आटमी सदी से फस्ट नवंबर को ओल्ड सेंस डे के रुब में मनाना सुरू किया दीरे दीरे ये ओल्ड सेंस है सब संदों को याद कर रहा है हमें मालम है हम लोग जब बपतीसमा ग्रहन करते हैं तब एक संद का नाम हम लोग लेते हैं संद का नाम इसलिए लेते हैं उस संद के जैसे एक पवित्र जीवन जीने का कृपा हमें मिले और हमारे लिए सुर्ग में एक सुर्गिया मद्यस्त ओबन जाता है जिस संद का नाम हम धारन करते हैं इसलिए कलीसिया बपतीसमा के समय पर किसी संद का नाम लेने के लिए संद का नाम डालने के लिए करते हैं तो उस संद को उस दिन याद करते हैं तो दीरे दीरे क्या हुआ जैसे जिस विक्ति का नाम जिस संद का है उस संद के समान ड्रस को पहनना और जो फस्ट नवंबर के पूर्वी संधिया पर इसको मनाना सुरु किया सब लोग संदों का वेश भूशा में आना और बहुत बड़ा त्योहार जैसे इसको मनाते हैं बाद में ये भी देखने के लिए मिला उनके आदर में केक बनाना डिस्टिबूशन करना नाचना ड्रसस उनके जैसे पहन करके रहना इस प्रगार उन लोगों को अपने संदों के प्रदी आदर सम्मान भत्ति बढ़ाने के लिए ये कार्य चर्च में सुरू किया लेकिन जबी इस प्रगार हालोविन इसी को हालोविन बोलते हैं पवित्र संध्या इविनिंग पवित्र इविनिंग बोलते हैं मतलब All Saints Day का जो पूर्वी संध्या को इस प्रगार का Holy Evening पवित्र संध्या करके लोग इसको मनाना सुरू किया क्या मनाना सुरू किया संधों का जो अपने अपने विशेशकर जो अपने अपने प्रिये जो संध है नामदारी संध हो या जिस संध का आप बहुत बक्ति करते हैं ऐसे संधों का जो ड्रस पहन करके निकलना और प्रा कहते हैं Halloween का मदलब हो गया Holy Evening लेकिन सेतान ने इसके उपर तोड़ा mixing करना सुरू किया देरे देरे इस Halloween जो संदों का ड्रस पहन करके आ रहा है इन सेतान के आराधक लोगों पूजक लोगों ने देखा आत्माओं का जो मुर्द लोगों का जो आत्माओं का इखटा होना और उनका महिमा उनके लिए प्रार्थना करना फस्ट नवंबर हो या सेकंड नवंबर सेकंड नवंबर में सब म्रद लोगों के आत्मा के लिए हम लोग प्रार्थना करते हैं विशेश कर जो परगिट्री के जो सोधगाक्नी के आत्माओं के लिए प्रार्थना करने वाला दिन और फस्ट नवंबर जो सब सुर्ग में प्रवेश किया हुआ सब संदों को गोशित नहीं किया के लिए संद के रूब में हमें मालू है इसे लाखोन लोग सुर्ग में हैं जो गोशित नहीं है चर्चर तो अगोशित संदों को भी फस्ट नवंबर पर हम लोग याद करते हैं तो इस प्रगार एक महान दिन है, इसलिए day of obligation इसको बिना है, day of obligation है, इस first November के दिन, तो उसको मनाने के लिए पूर्वी संध्या से लोग एकटे होते थे, उसको मनाना सुरू किया, जिन जिन देश का एक संध होता है, उस देश का संध के आदर सम्मान और हर विक्ती के लिए एक संध है, उनका आदर सम्मान तो एक पढली का एक संध है, उनका आदर सम्मान इस प्रकार संधों का आदर सम्मान के लिए सुरू होने वाला ये हलोवेन, धीरे धीरे सेतान मिलावट डाला, यह आप समझने रहोगा, कैसे मिलावट डाला, मैं बोल कर देता हूँ, जैसे हम लोग ईसा मसी का जन्म क्रिस्मस के रूप में मनाते हैं, क्रिस्मस के रूप में, ईसा मसी का जन्म को मनाते हैं, ईसा मसी का पर्व है, लेकिन आज कर तोड़ा देख लीजिए ये बिल्कुल ईशा मसी से हट चुका है ईशा मसी से हट करके एक जोकर का ड्रस पहना वो ड्रस नहीं पहना तो क्रिस्मस नहीं हुआ इसका भी कैसे शुरुआत हुआ मैंने इसका भी एक क्लास पिछले क्रिस्मस में डाला था ये क्रिस्मस पापा ये सब जो बोल रहा है वो जोकर कोन है ये विदेश में यूरोप वरे में क्या किया जो लोग क्रिस्मस के करीदारी करने के लिए जब निकला उनको आकरशित करने के लिए जो मालों में बड़े बड़े जो शौप्स है उसमें बैच्चों का एंटरटाइन्मेंट के लिए इस प्रकार का कुछ जोकरों को खड़ा किया लाल वस्तर पहनना उनके उपर ठोपी पहनना उनके चहरे पर कुछ जैसा मुकोटा पहनना इस प्रकार करकर के वो डान्स कर रहा था बैच्चों का एंडर्टेनमेंट और लोगों का अकरशन करने के लिए इसको धीरे धीरे जोडना शुरु किया सेंद निकलस के साथ सेंद निकलस को नहीं एक क्रिस्मस के अवसर पर विशेश जूरूप से लोगों का मदद करने वालए एक महान संद एक बिशप था वो अपना बिशप का ड्रस को उतार करके ये सांधा क्लोस का ये जोकर का ड्रस नहीं था ये अपना आइडिंडिटी को चिपाता था केवल अपने आइडिंडिटी को एक साथारन लोग जैसे गुम करके किसीने किसी को मदद करना यही तरीका था, अपना रूब, अपना नाम आगे नहीं दिखाता था, चोरे चुपे किसी का मदद करना, और इरिहास के अंदर कई लड़की होंगा, ऐसा विवाह होने का, गिरीबों को, भूकों को खिलाने का, गिरीबों को मदद करने का, ऐसा कई उदाहरन संद निकलस के जीवन से मिलेगा, अभी संद निकलस को, मेरे विजार में डिसमबर चेहतारी को कुछ उनका परुभ है, लेकिन क्रिसमस के साथ उनको दीरे से जोड़ना सुरू कर दिया, उस हमें पर संद निकलस के समान, हमें सेवाकारी करना चाहिए था, लेकिन संद निकलस को आज कल ए संद नाम भी आया, आज कल चाहे चर्ची के अंदर देख लो, कहीं मौल में देख लो, अन्य जादियों में देख लो, क्रिसमस के समय पर संद निकलस के बगर क्रिसमस नहीं होता, ये समस ही नहीं होगा, लेकिन संद निकलस जरूर होगा, इस प्रकार एक जोकर विक्ती ने क्रिस्मस को पूरा उनकी ओर लेकर कर गया उसी प्रगार ये जो हलोविन संद लोगों को याद करने का उनका ड्रस पहनने का जो समय था धीरे-धीरे सेटान आराथक लोगों ने जो सेटान का चर्च चलाने वाला पास्टर लोगों ने क्या बुद्धी में लेके आया उन्हों धीरी धीरे युवक्य युवतियों के लिए ऐसे इसे कपड़ा विपनी में बाजार में लेकर के आया जो कपड़ा स्केल्टन जैसे दिख रहा हो जो सेतान का चिन हो उसके अंदर आईसे इसे कर कर गए आज यूरोप में प्रभू को धन्यवाद हमारे भारत देश में अभी तक यह हालोविन यह जो है नहीं मना रहा है यह क्लास हमारे लिए जोरूरी भी नहीं है अभी लोगों ने पूछा इसी वज़े से मैं उसको उतर दे रहा हूँ हमारे देश में मेरे विज़ार में कहीं भी यह हालोविन नहीं मनाता है लेकिन कहीं वक्री वद्याम आजकर आईसा वस्तर धारन करते हैं अपना हेर कटिंग, हाइर स्टाइल, अपना फैशन, सब सेटान का चाल और हात का कुछ इशारा भी ऐसी इसे करकर कर गुमता है जो सेटान का नाकल कराने वाले सेटान का वेशुबूशा यह हालोविन, यह सेटान हेरातग का एक चाल था अभी आज के ही पेपर में मुझे पटने के लिए मिला कि इंविदेश में इस प्रगार हलोविन मनाने के लिए लाकों की संग्या इन लाक्स लोग इकटे थे वहां बर भगदड मचा और सैखडों लोगों का मृत्यू उसके द्वारा हुआ वे संद का ड्रस पहन करके नहीं सेटान का ड्रस पहन करके गुम रहें हलोविन कतली के कलीसिया इसका खंडन करते हैं इस प्रगार का ड्रस पहनना और माता पिदाओं से भी स्तानी ये बिशबलोब आगरह करें अपने बैच्चों को ऐसा ड्रस मत करीद कर देदो बैच्चों को इस प्रकार बाहर निकलने मत दो कर गए लेकिन लोग चाहे चोटे हो या बड़े इस प्रकार का वस्तरधारन कर निकल रहा है बरबाद हो रहा है इसमें सहिदान बहुत कुश हो रहा है और दूसरी बात इस अवस्तर का दुरुपियोग करते हुए सदुपियोग में बोलूँगा कुछ प्रोटेस्टेंड चानल ने कातली की लोगों की उपर अटा करने के लिए इसको इस्तमाल कर रहा है कातली की लोग ऐसा सहितान का पूजा कर रहे करकर दिखा रहा है इसमें कातली की चर्च के साथ इसका कोई सम्मंद नहीं जिस प्रगार जो सांटा क्लोस चर्च के कोई आधिकारी के पत्र के अंदर कोई नेम के अंदर यह नहीं यह सब अपने अपने मर्जी से आईसा रंग पाएना आईसा सांटा क्लोज को इस्तमाल करना यह सब करकर रखा है हमें इसा मसी को अपनाने की जुरुरत हैं हमें संदों का आदर करना है इस प्रकार किसी के सामने हास्य का खिली उडाने का एक कार्य नहीं करना चाहिए ये चाहे क्रिस्मस हो चाहे अभी ओल सैंस डे हो इतना पुनीत दिन इतना पवित्र दिन सब संदों का आदर करने का और अपने संदों के साथ उनके जीवन, जैसे अपने जीवन में तोड़ा बदलाव डालने का एक अच्छा आवसर, इसलिए इसको पवित्र दिन माना जाता है, तो उस दिन को हम इस प्रकार का सैतान का पूजा करने और सैतान को कुश करने का दिन नहीं मनाना चाहिए, मेरे आप लोगों को ये हालोविन के विशे में थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, ये हालोविन होली इविनिंग है, पवित्र इविनिंग है, वो सैतान का इविनिंग नहीं बनाना, चाहे नशा करना, चाहे प्रार्थना नहा करना, चाहे बाइबल नहीं पढ़ना, चाहे प इस दिन को नहीं कोई भी दिन हम लोगों का जिवन में ऐसा आता है, हम सेतान को खुश करता है, हालोविन है, तो हमें इससे बचने की जुर्द है, हमें इस दिन को हालोविन बनाना है, पवित्र दिन बनाना है, पवित्र शाम बनाना है, पवित्र शाम इश्वर के साथ होता ह संदों की संगदी में होना है आईए अपने आँखों को बंद करें नरने करें सप्रगार के ऐसे पापों से ऐसे जो भी कारी चलता है उससे दूर रह करके प्रभू का आदर सम्मान करने का नरने कीजी कल के दिन हम लोग सब संदों का पर्व मनाते हुए हम लोगों को सब संदों के साथ रहना सब संदों के साथ रहेकर उनका उदाहरन वे लोगा नेकों लोग कृस्त का साक्षी बन करके शहीद हुआ उनका हम आदर कर रहे हैं कृस्त के लिए अपने जिवन और पित कर हमारे लिए एक उदाहरन चोड़ा है उनका उस उदाहरन के अनुसारा में जिवन जिना एक नरने कीजिए पिदा पुत्रों और पवित्रात्मा के नाम पर हमें आप सबों को जेएशू है एक आप सकता हैं जिना पुत्रों के बार चजए एक निना के अनुसार है एकड़ आप सबुत्रा हैं जिना आप सल्वार हमें लिए जुक को जातो है भी में आप सबूर आप सब्सक्ता हुआ हैं